Hello friends, welcome to highstudy. तो काफ़ी टाइम से वेट हो रहा था कि ये खुशखबरी भी आप लोगों के साथ शेयर की जाए। तो ये कॉल लेटर है और ये किसका है, ये आप लोगों का जो इंडियन पोस्ट आप लोगों का भारतीय डाक सेवा है, इसके अंडर में जो सीजीएल के अंडर में रिक्रूटमेंट हुई थी, तो उसमें जो मेरा सिलेक्शन है 2022 में जो पेपर हुआ था उसमें एज ए postal assistant की पोस्ट पर मेरा सिलेक्शन हुआ था फाइनल। अब क्या है कि उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहे हैं और ज्वाइनिंग हो रही है और डिवीज़न अलॉटमेंट भी हो गया है। तो ये कॉल लेटर है जो अभी अभी क्या है कि मैं घर आया हुआ था, तो अनफॉर्चुनेटली मेरी उस उनका फ़ोन आया डाक डाकिए के डाकिए जी का, तो कह रहे कि सर आपका लेटर आया हुआ है तो आप जा आकर के रिसीव कर लीजिए। तो अभी मैं लेके आया हूँ और मैं अब आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँगा, इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, देखेंगे इसमें क्या क्या चीज़ें लिखी हुई है, क्या क्या चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए और SSC cgl 2024 की तैयारी आपको मेरे साथ कैसे करनी है, क्योंकि मैं खुद करूँगा तो आपको भी कैसे करनी है वो भी मैं आप लोगों को गाइड करूँगा। तो ये मेरा नाम दीपक कुमार है और मेरा जो विलेज है मैं प्रॉपरली गांव से बिलोंग करता हूँ, मनोहरपुर है और पोस्ट सुंदरपुर और सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट के अंडर में आता है। सहारनपुर मेन सिटी से 35 किलोमीटर पर है। तो अब देख लेते हैं इसको लेटर में क्या क्या चीज़ें हैं और इसको मैं अनबॉक्स कर देता हूँ, फिर इसको पढ़ लेते हैं इसमें इन्होंने क्या चीज़ है, क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या आपको ध्यान रखना है। तो इसकी अनबॉक्सिंग ये कर दी मैंने। अब देख लेते हैं, इसको पढ़ लेते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें लिखी हुई है और क्या क्या चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए जब आप लोगों का कॉल लेटर आता है, उसको उसका रिप्लाई कैसे देते हैं वो सब मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा। तो इसको इसको देख लेते हैं। तो उस सबसे ऊपर लिखा हुआ डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट भारतीय डाक सेवा, और ये जहाँ से भेजा गया, क्योंकि जब मेरा जो अलॉटमेंट हुआ था उसमें जो मुझे स्टेट अलॉट हुआ था वो हुआ था मुंबई, तो ये मुंबई सिटी का है। और जो मेरा वो है दादर, तो दा ये डिवीज़न आप लोगों का वेस्ट डिवीज़न था और दादर मुझे अलॉट हुआ था। तो इसमें जो यहाँ पर लिखा हुआ मेरा एड्रेस है दीपक कुमार, ये मेरा एड्रेस है। उसके बाद सब्जेक्ट है कि किसके रिगार्डिंग ये कॉल लेटर है, तो division allotment for the selected candidate as a PA. तो पीए क्या होता है, पीए होता है आप लोगों का postal assistant. तो ये पोस्ट आप लोगों की, ये इसी के अंडर में जो आप लोगों का इंडियन पोस्ट है उस वहीं पर होती है ये postal assistant की। तो ये आप लोगों की लेवल फोर की जॉब है, पहले बता देता हूँ लेवल फोर की जॉब आप लोगों की चौबीस सौ चौबीस सौ ग्रेड पे की। और ये सी एच एस एल लिखा हुआ तो इससे कोई मतलब नहीं है। कंडक्टेड बाय द एस एस सी, और मेरी जो रैंक थी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ अठासी रैंक थी मेरी ये। उसके बाद देख लेते हैं तो इसमें जो इन्होंने मेंशन कर रखा वो पढ़ लेते हैं हम। With reference to the above cited subject please refer this office letter of even number date. तो सबसे पहले जो मुझे कॉल लेटर भेजा गया था वो चौदह नवंबर को भेजा गया था, तो मैं उस समय उपलब्ध नहीं था। देन इन्होंने फिर मुझे रिमाइंडर लेटर भेजा, ये भेजा था उन्होंने बाईस दिसंबर को। उसके बाद अब जिन्होंने जो लास्ट जो भेजा है ये कल यानी परसों ये वहाँ से भेजा गया होगा आठ जनवरी को, और आज मुझे दस को ये रिसीव हुआ है। तो अब इन्होंने बोला है कि आप क्या करिएगा कि दस दिन के अंदर है जो अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो जा कर के करवा लीजिएगा, कहाँ पर, दादर मुंबई में। और उसके बाद ये बोल रहे हैं कि अगर आप लोग, अगर मैं इसका प्रॉपरली जवाब नहीं देता हूँ या फिर मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराता हूँ तो मेरा जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, cancelled with the immediate effect, तुरंत। ये लास्ट रिमाइंडर लेटर है। और इसमें बस बाकी यही है, यहाँ पर साइन हुए हैं, मुंबई का एड्रेस है और ये कॉपी है। तो ये जो कॉल लेटर है। अब मैं देखता हूँ कि मुझे अगर टाइम लगता है तो मैं इनको इन्फॉर्म कर दूंगा ईमेल के थ्रू कि सर मुझे अभी कुछ महीने का एक्सटेंशन दे दीजिए, क्योंकि मैंने ऑलरेडी जो है ये इंडियन रेलवे के अंडर में जो आप लोग की लेवल फाइव की जॉब आती है ट्रेनिंग मैनेजर की, वो मैंने ज्वाइन कर ली है। तो इस वजह से मैं इसका रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ। तो पर आज, पर आज मैं इसको ईमेल कर दूँगा इनको कि मैं अभी दो तीन महीने का मुझे एक्सटेंशन चाहिए, उसके बाद मैं आकर के डीवी करा लूँगा। ये जो अब मैं थोड़ी सी डिटेल बता देता हूँ ये किस पोस्ट है, कैसे क्या हुआ था। तो ये जो एग्ज़ाम था ये था आप लोगों का SSC cgl 2022 का। तो SSC cgl 2022 का एग्ज़ाम हुआ था ये, तो उसी में मेरा ये सिलेक्शन हुआ था। फिर 2023 का मैंने नहीं दिया था, 2024 का मैं इस बार देने वाला हूँ। अब मेरा क्या प्रॉपरली टारगेट रहेगा, डबल ए ओ की पोस्ट आती है उसमें असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की, वो आप लोगों की गजेटेड पोस्ट है, तो उसके लिए मैं प्रिपेयर करूँगा। बेसिकली मुझे दिल्ली चाहिए। तो अगर आप लोग चाहते हैं मेरे साथ प्रिपरेशन करना कि सर कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए हर एक सब्जेक्ट की, मैं भी आप लोगों के साथ करूँगा। और अपने जो अपना चैनल highstudy, इस पर भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दूंगा, बताता रहूँगा क्या क्या पढ़ना है, कैसे क्या सब चीज़ें, प्रॉपर स्ट्रेटजी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, मिलकर पढ़ाई करेंगे और दो एक, एक जॉब आप लोगों की सीजीएल में सेंट्रल गवर्नमेंट की लेकर रहेंगे। मैं आप लोगों के साथ रहूँगा जब तक कि आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन नहीं हो जाता है। किसी भी तरह की आप लोगों को हेल्प चाहिए होती है या फिर आप लोगों को कंटेंट के रिलेटेड कुछ डाउट हो या हेल्प चाहिए कि सर कंटेंट नहीं मिल रहा है, कौन सी चीज़ें कहाँ से पढ़े, उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर फिर भी कोई भी आप, आपका डाउट रहता है कि ये सीजीएल कब तक आएगा, तो इनका कैलेंडर जारी हो चुका है, तो जून जुलाई से आप लोगों का फॉर्म है सीजीएल का आ जाएगा। उससे पहले C H S L, M T S और अभी फेज़ ट्वेल्व का चलने वाला, फेज़ थर्टीन या ट्वेल्व है, तो उसका भी फॉर्म भर लीजिएगा, उसका भी पैटर्न सेम रहता है। तो उसमें तो एक ही टीयर वन एग्जाम होता है, उसी के बेस पर आप लोगों की जॉब लगती है। तो ये आप लोगों का कॉल लेटर है मेरा, ये आप यही है। तो ये चीज़ थी। बाकी अगर फिर भी कोई चीज़ आप लोगों को कंटेंट के रिगार्डिंग या सिलेबस वगैरह कुछ भी चीज़ अगर आप लोगों को पूछनी है तो आप लोग कमेंट करके पूछ लीजिएगा, वो मैं आप लोगों को कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर दूंगा। तो ये कॉल लेटर था। I hope आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। और अगर highstudy चैनल की ओर से दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन रख लीजिए। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।